हेलो दोस्तों, मेरा नाम है श्रवण पटवा और आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge all about में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भेल अप्रेंटिसशिप 2021 Jhansi के लिए, जिसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसका पूरा जानकारी मैं नोटिफिकेशन के ज़रिए आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, यह है भेल की ऑफिशियल वेबसाइट, जहां से आपको जो है नोटिफिकेशन ट्रेड अप्रेंटिस 2021-22 पे क्लिक करना है, व्यू एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करना है, जहां से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। यह है नोटिफिकेशन जिसमें जो है Bharat heavy electrical limited Jhansi, जो एक महारत्न कंपनी है, इसमें जो है आईटीआई उत्तीर्ण अभ्यर्थियों से शिक्षा अधिनियम 1961 अनुसार सन 2021-22 हेतु व्यवसाय शिक्षा प्रशिक्षण ट्रेड अप्रेंटिस हेतु आवेदन आमंत्रित करता है, जिसमें आप यहाँ पे व्यवसाय देख सकते हैं किस किस व्यवसाय के लिए यहाँ पे और कितनी पद यहाँ पे निकला हुआ है। प्रशिक्षण वर्ष एक वर्ष दिया हुआ है। अनिवार्य अर्हता में हाई स्कूल उत्तीर्ण, दिनांक 1/1/2021 को आयु जो है 18 वर्ष से 27 वर्ष के बीच होना चाहिए। इसमें जो है एनसीवीटी और एससीवीटी द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से नियमित अभ्यर्थी के रूप में 2018 से 2020 के मध्य जो आईटीआई उत्तीर्ण किए हैं वे यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही इसमें आईटीआई में प्राप्त अंक का 60% होना चाहिए। सामान्य एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए जो है 55% या उससे अधिक होना चाहिए। यहाँ पे जो है आप लोग इस नोटिफिकेशन को डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर पाएंगे, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसको जो है आप लोग अच्छे तरह से देख लीजिएगा। अनिवार्य अर्हता को अच्छे तरह से आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ आवेदन करने के पूर्व किसी संस्था से शिक्षा अधिनियम 1961 के अंतर्गत प्रशिक्षण प्राप्त नहीं किया हो अथवा प्रशिक्षण हेतु नाम पंजीयन नहीं हुआ हो अथवा अन्य किसी कारखानों में एक वर्ष या उससे अधिक का अनुभव न हो, राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार के व्यवसाय शिक्षण विभाग द्वारा जारी आईटीआई अंक तालिका औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थाओं द्वारा जारी अस्थायी अंक तालिका स्वीकार नहीं की जाएगी। आवेदक जो भी यहाँ पे आवेदन करना चाहते हैं उन्हें जो है apprenticeship India dot O R G जो नया साइट है उस पर जो है पंजीकृत होना अनिवार्य है, तभी आप यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। सबसे पहले आपको जो है इस साइट पे जाके apprenticeship India dot O R G पे जाके रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो है यहाँ पे आपको आवेदन करना है। आरक्षण भी यहाँ पे दिया हुआ है।
कितना छूट मिलेगा। साथ ही इसमें जो है अनुसूचित जाति एवं जनजाति वर्ग के उम्मीदवारों को अधिकतम आयु सीमा में पाँच वर्ष एवं अन्य पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमी लेयर के आवेदकों के लिए तीन वर्ष की छूट प्राप्त होगी। शारीरिक विकलांग व्यक्तियों के लिए अधिकतम आयु सीमा में दस वर्ष की अतिरिक्त छूट दी जाएगी। इसमें जो है BHEL Jhansi के कर्मचारी जो हैं उन्हें तीन वर्ष की अतिरिक्त छूट दी जाएगी। साथ ही इसमें चयन वरीयता सूची, मेरिट सूची के आधार पर किया जाएगा। यहाँ कोई भी इंटरव्यू और कोई भी एग्जाम नहीं होगा। यहाँ पे सिलेक्शन जो है आपका हाई स्कूल के 50 परसेंट, I T I का 50 परसेंट, दोनों को मिलाकर जो है मेरिट सूची तैयार किया जाएगा। और मेरिट सूची तैयार करने के बाद जिन आवेदकों का जो है चयन होगा उन्हें जो है डीवी के लिए बुलाया जाएगा। तो यहाँ पे वरीयता योग्यता सूची निम्न के आधार पर तैयार की जाएगी, इसका आप लोग देख लीजिएगा। आवेदकों को उपयुक्त वरीयता सूची के आधार पर संबंधित शाखा में उपलब्ध रिक्तियां कर्मचारियों के आश्रितों के लिए आरक्षित सीटों के अलावा में चयन किया जाएगा। तो इस प्रकार जो है अंतिम रूप से चयन हेतु अंकों की गणना यहाँ पे देखिए स्पष्ट रूप से लिखा गया है, हाई स्कूल का 50 परसेंट तथा आईटीआई का 50 परसेंट प्राप्तांक प्रतिशत का 50 परसेंट योग्य के आधार पर की जाएगी। वरीयता सूची के आधार पर चयनित आवेदकों को सूचना हमारे वेबसाइट जो है, यहाँ पे वेबसाइट जो है झांसी का जो दिया हुआ है वहाँ पे दी जाएगी। अन्य किसी प्रकार के सूचना के माध्यम का प्रयोग नहीं नहीं किया जाएगा। तो इसका आप लोग जो है, जो लोग आवेदन करेंगे वो साइट पर हमेशा विजिट करते रहें। अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को भी वही इस्तेमाल करें जो आप हमेशा रेगुलरली यूज करते हों। चयनित अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण प्रारंभ होने से पूर्व प्रशिक्षु अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ एवं संबंधित नियम के तहत निर्धारित प्रारूप में सक्षम चिकित्साधिकारी के द्वारा जारी चिकित्सा प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। अभ्यर्थियों की प्रशिक्षण निर्धारित मानक स्वास्थ्य मानकों पर खरा उतरने पर निर्भर करती है। साथ ही यहाँ पे देखिए, प्रशिक्षण के उपरांत BHEL Jhansi किसी भी अभ्यर्थी को रोजगार देने के लिए बाध्य नहीं होगा और न ही इस संबंध में कोई विचार किया जाएगा। आवेदन करने का चरणबद्ध प्रक्रिया यहाँ पे दिया हुआ है। सबसे पहले जो है प्रथम चरण रजिस्ट्रेशन, आवेदक को apprenticeship India dot O R G पर रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। सबसे पहले आपको जो है न्यू पोर्टल पे आईटीआई अप्रेंटिसशिप करने के लिए जो रजिस्ट्रेशन करना होता है उसको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने का वीडियो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग वहां से देख पाएंगे कि किस तरह आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन के उपरांत आवेदक को एक रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त होगा जो कि अग्रिम आवेदन प्रक्रिया के लिए अनिवार्य है। द्वितीय चरण में जो है आपको पुनः अप्रेंटिसशिप India dot O R G पर लॉगिन करना है। उसके बाद जो है इस्टेब्लिशमेंट सर्च पर BHEL Jhansi या रजिस्ट्रेशन नंबर, जो इस्टेब्लिशमेंट का रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, इसको कॉपी करके वहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं या टाइप करके भी कर सकते हैं। BHEL Jhansi की लिंक पर संबंधित ट्रेड के लिए आवेदन करना है। द्वितीय चरण में, तृतीय चरण में तदुपरांत उक्त रजिस्ट्रेशन नंबर का उपयोग करके करते हुए आवेदक BHEL Jhansi की वेबसाइट पर ट्रेड अप्रेंटिसशिप ITI apprentice के अंतर्गत उपलब्ध ऑनलाइन आवेदन पत्र आवेदन भरना है। आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो है आपको जो apprenticeship India dot O R G पर है उस पर जो है इस इस्टेब्लिशमेंट रजिस्ट्रेशन नंबर को डाल के जो है आवेदन करना है। आवेदन करने के बाद आपको जो है Jhansi की वेबसाइट पर जाके फिर से आवेदन करना है। किसी भी अन्य प्रकार से आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र पूर्णतः भरने के पश्चात एक पावती मिलेगा आप लोगों को, नॉलेजमेंट स्लिप, आवश्यक दस्तावेज सहित डाक डाक केवल स्पीड पोस्ट अथवा साधारण डाक द्वारा अंतिम तिथि तेईस एक दो हज़ार इक्कीस से पूर्व उप प्रबंधक भर्ती अनुभाग मानव संसाधन मानव संसाधन भर्ती अनुभाग मानव संसाधन विभाग प्रशासनिक भवन BHEL Jhansi Uttar Pradesh pin code दिया हुआ है। इस पर आपको जो है स्पीड पोस्ट अथवा साधारण डाक के माध्यम से भेजना है। यहाँ पे ऑनलाइन करने के बाद जो है आपको भेजना है। भेजने के लिए निर्धारित अंतिम तिथि के उपरांत प्राप्त होने वाले आवेदन पत्रों पर विचार नहीं किया जाएगा। उसको जो है यहाँ पे दिया हुआ है डॉक्यूमेंट्स, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है आपको संलग्न करके साथ में स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजना है। पावती पत्र के साथ निर्धारित प्रमाण पत्रों के स्व सत्यापित छाया प्रति संलग्न कर भेजना अनिवार्य है। हाई स्कूल का सर्टिफिकेट, हाई स्कूल उत्तीर्ण प्रमाण पत्र जिसमें जन्म तिथि अंकित होता है अथवा जन्म प्रमाण पत्र, राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार के व्यवसाय शिक्षण विभाग एनसीवीटी द्वारा आईटीआई अंक तालिका, सेवा योजन कार्यालय द्वारा जारी प्रमाण पत्र, आधार कार्ड की फोटो प्रति, अन्य पिछड़ा वर्ग, एसटी, एससी, ओबीसी, विकलांगता जो भी है आप लोग का उसको भेजना होता है। Apprenticeship India dot O R G द्वारा जारी किया हुआ पंजीयन क्रमांक जो आपको वहाँ से पंजीयन मिलता है, फर्स्ट प्रिंट आप लोग फर्स्ट जो होता है रजिस्टर प्रोफाइल का, उसका आप जिसमें रजिस्ट्रेशन नंबर का उल्लेख होता है उसका प्रिंट आउट भी भेजना है।
आवेदक यदि BHEL Jhansi के वर्तमान मृतक जो यहाँ पे वहाँ पे वर्तमान में कार्यरत होंगे B H B H E L Jhansi में, उनके लिए है। साथ ही यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने हेतु वेबसाइट दिनांक एक एक दो हज़ार इक्कीस से सोलह एक दो हज़ार इक्कीस तक खुली रहेगी। फैक्स, ईमेल या अन्य किसी माध्यम से प्राप्त आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किए जाएंगे। आवेदन से संबंधित किसी भी पूछताछ के लिए यहाँ पे दूरभाष क्रमांक दिया हुआ है, उस पर आप लोग संपर्क कर सकते हैं। एक चीज़ ध्यान देना है आपको, सोलह एक दो हज़ार इक्कीस तक ही आवेदन कर पाएंगे। तो आवेदन करने के बाद जो है आपको इससे पहले आवेदन कर ले और आवेदन करने के बाद जो है स्पीड पोस्ट के माध्यम से, साधारण डाक से ना भेजें क्योंकि साधारण डाक से भेजने में समय लग जाएगा। स्पीड पोस्ट के माध्यम से जो है इस साइट पे आपको भेजना है। आपको जो है आवेदन कैसे करना है इसका वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग वहां से अच्छी तरह से देख पाएंगे कि किस तरह आवेदन करना है। और साथ ही जिनको ऑनलाइन आवेदन करने में या फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार का दिक्कत हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, मैं आपका पूरी हेल्प करूंगा। साथ ही जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं वे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। हमारे द्वारा दी गई हर नोटिफिकेशन आप तक आपको जल्दी ही मिलती रहेगी। और आपको यह वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.